किसानों की आई दोगनी करने की दिशा में मूदिस सरकार का प्रयास रंग दिखा रहा है मूदिस सरकार चीन में भारतिय अंगूर का नर्याद पढ़ाने पर लगतार जोर दे रही है इसका परणाम ये हुआ है कि भारती अंगूर का निर्याद 2017 में करीब दोगना होकर सरसत लाख डॉलर तक पहुच गया है 2016 में निर्याद 35 लाख डॉलर का था 2020 तक निर्याद में 200 फ्रिसादी की बरहूतरी होने की संभावना है मजदार बात ये है कि चीन की Phytosanitary Agency में भारत के Registered Package House और अंगूर का बगीचों की सूची मांगी है ताकि अंगूर निर्यादकों को Approval दिया जा सके वर्तवान में चीन, इटली, फ्रांस, स्पेन, अमेरिका और तुर्की से बड़ी मात्रा में अंगूर का आयाद करता है 77 मिलियन टन उत्पादन के साथ भारत का अंगूर के उत्पादन में विश्व में पांचवां अस्थान है जाहिर है कि मूदिस सरकार का ये प्रयास देश के किसानों की आय डवल करने में मददकार साबित होगा